Hello friends, exam preparation YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज हम यहाँ पे 5 जुलाई से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चन हैं यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन फर्स्ट है हमारा, हाल ही में केंद्र सरकार ने किस राज्य के नाम परिवर्तन को मंजूरी दी है? तो हाल ही में केंद्र सरकार ने पश्चिम बंगाल राज्य के नाम परिवर्तन को मंजूरी दी है। तो पहले हम प्रोसेस देखेंगे कि क्या प्रोसेस है किसी भी राज्य का अगर हमें नाम परिवर्तित करवाना हुआ तो। तो नाम परिवर्तन करवाने का प्रस्ताव पहले हम तैयार करेंगे। जिस भी राज्य का नाम परिवर्तित करवाना है उसके लिए एक प्रस्ताव तैयार करेंगे जिसे हम राज्य का प्रस्ताव कह सकते हैं। फिर उस राज्य के प्रस्ताव को हम गृह मंत्रालय भेजेंगे, होम मिनिस्ट्री के पास। फिर होम मिनिस्ट्री से वो जो भी हमारा राज्य का प्रस्ताव है उस प्रस्ताव का एक संशोधन नोट तैयार किया जाएगा होम मिनिस्ट्री द्वारा, गृह मंत्रालय द्वारा एक संशोधन नोट तैयार किया जाएगा। फिर उस संशोधन नोट को संसद में भेजा जाएगा। फिर संसद का मत लिया जाएगा उस नोट पे कि इस राज्य के राज्य का जो भी प्रस्ताव तैयार किया गया है क्या इस राज्य का नाम परिवर्तित किया जा सकता है। फिर संसद का जिस भी तरीके से मत मिलेगा, अगर ज़्यादा परसेंटेज में मत मिलता है हाँ में, तो फिर हाँ वाले प्रस्ताव को मंजूरी देते हुए राष्ट्रपति अपनी मंजूरी दे देंगे। राष्ट्रपति की मंजूरी मिलते ही राज्य का नाम परिवर्तित किया जा सकता है। बिना राष्ट्रपति की सहमति के किसी भी राज्य का नाम परिवर्तित नहीं किया जा सकता है। तो ये तो था किसी भी राज्य का नाम परिवर्तित कराने का प्रोसेस। अब हम देखेंगे पश्चिम बंगाल से रिलेटेड जो भी इम्पोर्टेंट स्टैटिक जीके है। तो वेस्ट बंगाल की कैपिटल की बात करें तो यहाँ की कैपिटल है कोलकाता। सीएम यहाँ पे चीफ मिनिस्टर मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी जी। गवर्नर यहाँ पे राज्यपाल हैं केसरीनाथ त्रिपाठी जी। लोकसभा में सीटें हैं 42 बयालीस, राज्यसभा में 16 सीटें हैं और विधानसभा में दो सौ चौरानवे सीटें हैं। फोक डांस यहाँ का है गंभीरा। तो क्वेश्चन इस तरीके से पूछा जाता है कि गंभीरा कौन से राज्य का फोक डांस है? तो गंभीरा पश्चिम बंगाल का फोक डांस है। नेशनल पार्क की बात करें तो नेशनल पार्क है यहाँ पे जल्दा पारा नेशनल पार्क। तो क्वेश्चन इस तरीके से पूछा जाएगा कि जल्दापारा नेशनल पार्क कहाँ का नेशनल पार्क है या कौन से राज्य का नेशनल पार्क है जल्दापारा नेशनल पार्क। तो जल्दापारा नेशनल पार्क पश्चिम बंगाल का नेशनल पार्क है, जिसे हम राष्ट्रीय उद्यान भी कहते हैं। और टाइगर रिजर्व है यहाँ पे, तो यहाँ पे के टाइगर रिजर्व का नाम है बुक्सा टाइगर रिजर्व। अगला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किस देश ने आईएमएफ के साथ सिक्स बिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो हाल ही में पाकिस्तान ने आईएमएफ के साथ सिक्स बिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किया है। यहाँ पे आईएमएफ की बात चल रही है तो आईएमएफ से एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन ये बनता है कि आईएमएफ का फुल फॉर्म क्या है, यहाँ की सीईओ कौन है, हेडक्वार्टर कहाँ पे है, एमडी कौन है, ये सारे क्वेश्चंस हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। आईएमएफ का फुल फॉर्म है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड।
सीईओ और एमडी दोनों यहाँ पे सेम हैं, जिनका नाम है क्रिस्टीन लजार्डे। क्रिस्टीन लजार्डे यहाँ पे चीफ चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं, सीईओ और MD managing director. Managing director और सीईओ यहाँ पे आईएमएफ की क्रिस्टीन लेजार्डे जी हैं। हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में है। डीसी का फुल फॉर्म पूछा जाता है तो डीसी का फुल फॉर्म है district of Columbia. Chief economist की बात करें तो चीफ इकोनॉमिस्ट यहाँ पे गीता गोपीनाथ जी हैं। अंतरिम प्रमुख की बात करें तो David cap David Lipton David Lipton ji यहाँ पे आंतरिक सॉरी अंतरिम प्रमुख हैं। पाकिस्तान की बात आई है तो पाकिस्तान से रिलेटेड जो भी इम्पॉर्टेंट स्टैटिक जीके है वो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। पाकिस्तान की कैपिटल है इस्लामाबाद, करेंसी यहाँ पे रूपी रुपया चलती है और प्रेसिडेंट आरिफ अलवी जी हैं और पीएम इमरान खान जी हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किस राज्य में जगन्नाथ रथ यात्रा शुरू हुई है? तो हाल ही में उड़ीसा राज्य में जगन्नाथ रथ यात्रा शुरू हुई है। उड़ीसा से संबंधित जो भी स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस हैं वो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। उड़ीसा राज्य की मैप में आप लोकेशन देख सकते हैं और कैपिटल यहाँ पे भुवनेश्वर है। सीएम यहाँ पे नवीन पटनायक जी हैं। तो क्वेश्चन इस तरीके से पूछा जाता है कि उड़ीसा के सीएम चीफ मिनिस्टर कौन है? चीफ मिनिस्टर यहाँ पे नवीन पटनायक जी हैं। गवर्नर राज्यपाल, उड़ीसा के राज्यपाल हैं प्रोफेसर गणेशी लाल। लोकसभा में सीटें हैं 21, 21 सीटें और राज्यसभा में पूरी 10 सीटें हैं। विधानसभा में एक सीटें हैं। फोक डांस लोक नृत्य की बात करें तो घुमुरा और छऊ, छऊ पूछा जाता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। छऊ कहाँ का फोक डांस है? तो छऊ उड़ीसा का फोक डांस है। नेशनल पार्क, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट डाउन कर लीजिएगा। उड़ीसा का नेशनल पार्क है भितरकनिका। अगला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में नीति आयोग द्वारा जारी A M F F R I ranking में कौन सा राज्य पहले स्थान पर है? तो पहला क्वेश्चन यहाँ से यही पूछा जाएगा कि A M F F R I का फुल फॉर्म क्या है? Agricultural marketing and farm friendly reforms index, agricultural marketing and farm friendly reforms index, ये है हमारा A F A M F F R I का फुल फॉर्म। और हाल ही में नीति आयोग द्वारा जारी A M F F R I ranking में महाराष्ट्र राज्य को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। यहाँ पे नीति आयोग की बात आई है तो नीति आयोग से संबंधित जो भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो सब हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो फर्स्टली हम डिस्कस करेंगे नीति आयोग का फुल फॉर्म। नीति आयोग का फुल फॉर्म है national institution for transforming India Aayog.
इसका फॉर्मेशन कब हुआ था, स्थापना की बात करें हम तो स्थापना नीति आयोग की 1 जनवरी 2015 को हुई थी। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और सीईओ अमिताभ कांत जी हैं। अध्यक्ष की बात करें तो अध्यक्ष यहाँ के प्राइम मिनिस्टर जी हैं नरेंद्र मोदी जी। उपाध्यक्ष की बात करें तो उपाध्यक्ष राजीव कुमार जी हैं। महाराष्ट्र राज्य से रिलेटेड जो भी स्टैटिक जीके है वो हम यहाँ पे देख लेते हैं। लोकेशन देख लीजिए आप मैप में महाराष्ट्र की। और महाराष्ट्र के कैपिटल की बात करें तो कैपिटल है मुंबई। महाराष्ट्र की राजधानी है मुंबई। सीएम यहाँ पे मुख्यमंत्री हैं देवेंद्र फडणवीस जी। और गवर्नर की बात करें, राज्यपाल यहाँ पे सी विद्यासागर राव, इनका पूरा नाम है चंद्रशेखर विद्या विद्यासागर राव। चंद्रशेखर विद्यासागर राव जी कहाँ के गवर्नर हैं, क्वेश्चन इस तरीके से पूछा जाता है। तो सी विद्यासागर राव जी महाराष्ट्र के गवर्नर हैं। लोकसभा में सीटें हैं यहाँ पे 48, राज्यसभा में 19 सीटें हैं और विधानसभा में 288 सीटें हैं। फोक डांस की बात करें तो यहाँ पे पवरी नाच एक और इम्पॉर्टेंट फोक डांस है यहाँ का, वो आप नोट डाउन कर लीजिएगा। लावड़ी, लावड़ी कहाँ का लोक नृत्य है, ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जा चुका है। इस बार आरआरबी जेई, यूपी पुलिस, कई सारे पेपर्स में ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है, तो पूछे जाने की संभावना बहुत ज़्यादा है। तो आप नोट डाउन कीजिएगा महाराष्ट्र का लोक नृत्य लावड़ी। नेशनल पार्क की बात करें तो नेशनल पार्क महाराष्ट्र में संजय गांधी नेशनल पार्क कहाँ पे है, महाराष्ट्र में। और यहाँ पे तडोबा अंधेरी टाइगर रिजर्व भी है। तो क्वेश्चन इस तरीके से पूछा जाएगा कि तडोबा अंधेरी टाइगर रिजर्व कौन से राज्य में है? तडोबा अंधेरी टाइगर रिजर्व महाराष्ट्र राज्य में है। अगला क्वेश्चन है, किसको आईएसटीए का उपाध्यक्ष चुना गया है? तो के केस उलू, के केस उलू जी को आईएसटीए का उपाध्यक्ष चुना गया है। तो यहाँ से एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि आईएसटीए का फुल फॉर्म क्या है? तो आईएसटीए का फुल फॉर्म है international seed testing association. International seed testing association. ये सारे फुल फॉर्म आप नोट डाउन कर लीजिएगा और याद भी कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, सेवन समिट चैलेंज को पूरा करने वाली पहली आईपीएस अधिकारी कौन बन गई हैं? तो आईपीएस का फुल फॉर्म है इंडियन पुलिस सर्विस और सेवन समिट चैलेंज को पूरा करने वाली पहली आईपीएस अधिकारी अपर्णा कुमार जी बन गई हैं। ये पहली ऐसी आईपीएस अधिकारी हैं जिन्होंने सेवन समिट चैलेंज को पूरा किया है। अगला क्वेश्चन है, किसने पाजनान किसने पॉजनान एथलेटिक्स ग्रैंड प्रिक्स में स्वर्ण पदक जीता है? तो हिमा दास, इन्हें हेमा दास भी लिखा जाता है, असम, इन्हें डिंग एक्सप्रेस के नाम से भी जाना जाता है। ये क्वेश्चन पीसीएस 2018 में पूछा जा चुका है।
कि डिंग एक्सप्रेस के नाम से कौन से मतलब एथलीट हैं जिन्हें जाना जाता है, तो डिंग एक्सप्रेस के नाम से हिमा दास को जाना जाता है। और हिमा दास को पॉजनान एथलेटिक्स ग्रैंड प्रिक्स में स्वर्ण पदक, हिमा दास जी ने पॉजनान एथलेटिक्स ग्रैंड प्रिक्स में स्वर्ण पदक जीता है। तो यहाँ से दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं कि पॉजनान एथलेटिक्स ग्रैंड प्रिक्स में स्वर्ण पदक जीतने वाली एथलीट हिमा दास और हिमा दास का दूसरा नाम डिंग एक्सप्रेस। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है पीसीएस में, ये क्वेश्चन आप नोट डाउन कर लीजिए कि डिंग एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है हिमा दास को। पोलैंड की बात आई है तो पोलैंड से रिलेटेड यहाँ पे पॉजनान, तो पॉजनान जो है वो पोलैंड में है, तो पोलैंड से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं वो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। पोलैंड की राजधानी की बात करें तो यहाँ की कैपिटल है वार्सा। करेंसी चलती है यहाँ पे पोलिश जीओटी, पोलिश जीओटी या पॉलिश जीओटी भी आप कह सकते हैं। President Andrzej Duda, Andrzej Duda और यहाँ पे पीएम है मैतेउज मोराविस्की। और ये है मैप पोलैंड का, आप देख सकते हैं यहाँ पे। अगला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में हाल ही में बीके बिरला का निधन हो गया, वह निम्न में से किस क्षेत्र से संबंधित थे? हाल ही में बीके बिरला जी का निधन हो गया, वो एक उद्योगपति थे, वो एक बिजनेसमैन थे। हाल ही में किसने कांग्रेस के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया है? तो ये तो आप सबको पता ही होगा, हाल ही में राहुल गांधी जी ने कांग्रेस के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया है। अगला क्वेश्चन है, 21वीं राष्ट्रमंडल टेबल टेनिस चैंपियनशिप कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? तो 21वीं या 21वां टेबल टेनिस राष्ट्रमंडल खेल जो है वो उड़ीसा में आयोजित किया जाएगा। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट मार्क करके आप नोट डाउन करिएगा। 21वां राष्ट्रमंडल टेबल टेनिस चैंपियनशिप ओडिशा राज्य में आयोजित किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में 34वीं नौ नौकायन चैंपियनशिप का उद्घाटन किया गया है? तो हाल ही में हैदराबाद राज्य में 34वें नौकायन चैंपियनशिप का उद्घाटन किया गया है। तो इसका नाम क्या है वो भी आप जान लीजिए, Hyderabad sailing week national ranking multi class championship 2019। Hyderabad sailing week national ranking multi class championship 2019 कहाँ पे आयोजित किया जा रहा है? 34वां नौकायन चैंपियनशिप हैदराबाद राज्य।